हेलो दोस्तों, चैनल पर आपका स्वागत है। ये वीडियो ज्योतिष सीखने के बारे में नहीं है, ये आपके लिए है एज एंड यूज़र कि जब आप ज्योतिष के वीडियो देखते हैं, खास करके वीडियो जिसमें अगले महीने की प्रेडिक्शन दे रहे हैं, तो उस वीडियो का आपने सबसे ज़्यादा फ़ायदा कैसे उठाना है, और ये मैं आपको शॉर्टकट में बताऊंगा एक बहुत ही आसान तरीके से। जब भी आप कोई भी वीडियोस ज्योतिष के प्रेडिक्शन वीडियोस देखते हैं, वो वीडियो 10 मिनट का 20 मिनट का हो सकता है। 10 मिनट के वीडियो में कम से कम 50 तरह के रिजल्ट बताए जाएंगे। वो सभी 50 आपके ऊपर तो एप्लीकेबल नहीं होंगे। किसी व्यक्ति के ऊपर 3-4 रिजल्ट उसमें से आएंगे, किसी व्यक्ति के लिए 3-4 और रिजल्ट आएंगे अलग तरह के। प्रत्येक व्यक्ति पर अलग-अलग रिजल्ट आएंगे, वो डिपेंड करेगा दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा पर। तो सबसे पहला स्टेप है कि जब भी आप वीडियो देखें, वीडियो देखने से पहले एक कागज़ पर अपनी दशा अंतर्दशा के ग्रह नोट कर लीजिए। और यदि आपको ये देखना नहीं आता है तो उसके लिए एक हमने अलग से वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक नीचे डाल देंगे डिस्क्रिप्शन में, तो आप उसमें से देख सकते हैं। अब आप अपनी जन्म कुंडली में देखिए कि ये दशा अंतर्दशा के ग्रह ये किस और ग्रह के नक्षत्र में बैठे हैं आपकी जन्म कुंडली में। उन 2 या 3 ग्रहों को भी आप नोट कर लीजिए। तो अब आपके पास 3-4 ग्रह हो जाएंगे जिसके रिजल्ट आपने देखने हैं। अब जो भी आप वीडियो देख रहे हैं, वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन आ रही है उसको यूज़ करने के लिए जब भी आपके नोट किए हुए ग्रहों के रिजल्ट बताए जाते हैं आप उनको नोट कर लीजिए। अब ये रिज़ल्ट अच्छे भी हो सकते हैं, बुरे भी हो सकते हैं। यहाँ पर तीसरा स्टेप आता है, क्योंकि वीडियोस गोचर के अनुसार ग्रहों का जो ट्रांजिट होता है उसके अनुसार बनते हैं। तो यदि गोचर में ग्रह खराब जगह पर आ गया, इसका ये मतलब नहीं है कि वो आपके लिए ख़राब रिजल्ट देगा। आप उस ग्रह को अपनी जन्म कुंडली में देखिए वो कहाँ पर प्लेस्ड है। अगर वो ग्रह अच्छी जगह पर है और आज तक वो ग्रह शुभ फल प्रदान कर रहा था, तब वो गोचर में खराब जगह आने पर अशुभ नहीं हो जाएगा। आपके जन्म कुंडली में तो जो भी ग्रह जहाँ पर है, जैसा था वो तो वैसा ही रहेगा। केवल गोचर में जब वो ख़राब जगह पर आता है, 6 8 12 घर में या ख़राब कंडीशन में आ जाता है, तब केवल इतना होगा कि उसकी अच्छाई में थोड़ी सी कमी आ जाएगी, उसकी शुभता में थोड़ी सी कमी आ सकती है, मगर वो ग्रह अशुभ नहीं हो जाएगा। जैसे कि कई वीडियोस में अगर आप सुनेंगे कि हमें अपने स्वास्थ्य के बारे में सावधान रहना है, स्वास्थ्य खराब हो सकता है, तो उससे सभी लोग डर जाते हैं, मगर सब लोगों का स्वास्थ्य तो खराब नहीं होता है, कुछ एक लोगों के ऊपर ही एप्लीकेबल होगा। तो बाकी लोगों का स्वास्थ्य क्यों नहीं खराब हुआ? क्योंकि उनके ग्रह ऑलरेडी एक अच्छी जगह पर बैठे थे और शुभ फल दे रहे थे, तो वो अशुभ नहीं हो जाएंगे, केवल उनकी शुभता में थोड़ी सी कमी आ जाती है, बस इतना ही होता है। तीसरा होता है कि जो भी रिज़ल्ट आ रहे हैं वो कब आएंगे, उसकी टाइमिंग क्या होगी और हर काम के लिए सबसे शुभ दिन कौन से होंगे। जैसे कि कोई व्यक्ति नई नौकरी के लिए अप्लाई करना चाहता है तो नई नौकरी अप्लाई करने के लिए सबसे अच्छे दिन कौन से हैं, इन दिनों को कैलकुलेट करने के लिए जब हम वीडियो बनाते हैं, वीडियो बनाने से पहले हम कौन सा ग्रह किसके नक्षत्र में है, उन पे दृष्टि, युति इत्यादि क्या पड़ रही है, क्या कंडीशंस है, ये सारी कंडीशन को हम पहले कैलकुलेट कर लेते हैं। और जब वीडियो आपके सामने प्रस्तुत किया जाता है तो उसमें आपके लिए एज एन एंड यूज़र हम केवल शुभ या अशुभ दिन बताते हैं और वो दिन आप नोट कर सकते हैं और उसके बाद आप देखिए कि आपको रिजल्ट्स वहाँ पर कैसे मिले। और आखिरी बात जो होती है कि हमको उपाय कौन से करने हैं। उपाय के लिए हर ग्रह के साथ अपने वीडियोस में उपाय भी हम बताते हैं और हर उपाय को आप नोट कर सकते हैं और जिस ग्रह का जो उपाय है उसके रिजल्ट अच्छे करने के लिए वह उपाय ना केवल आपको एक महीना बल्कि आपकी पूरी ज़िंदगी अच्छा रिजल्ट देगा। परंतु कोई भी उपाय करने से पहले आप अपनी जन्म कुंडली अवश्य चेक करा लीजिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि अगर आपकी बृहस्पति की दशा चल रही है एज एन एग्जाम्पल तो आपको बृहस्पति के ही उपाय करने पड़े, ये ज़रूरी नहीं है। हो सकता है कि आपको किसी और ग्रह के उपाय करने पड़े जो बृहस्पति को अफेक्ट कर रहा है। तो इसलिए जन्म कुंडली अवश्य चेक कराइए, क्योंकि गलत उपाय से हम अपने अच्छे ग्रहों का भी नुकसान कर सकते हैं। तो कृपया ये याद रखिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये छोटा सा कंसेप्ट समझ में आ गया होगा कि आप जब भी वीडियोस देखते हैं, वीडियो देखने से पहले अपनी दशा अंतर्दशा के ग्रह नोट करिए, वो किस ग्रह के नक्षत्र में है उसको नोट करिए। उसके बाद आप वीडियो में रिजल्ट्स को नोट करिए उस उस प्लैनेट के जो आपने नोट किए थे, उन प्लैनेट्स के रिजल्ट्स और उनके उपाय को आप नोट करिए और वैसे आप फॉलो करिए, तो इससे आपको पूरा ज़िंदगी लाभ होगा। तो मुझे आशा है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।